दोस्तो कि आप जानतों, कोल्डिंग्स के बोतल में थोरी सी ग्याप क्यू रखी जाती है? एक ऐसा देश जहाँ पत्नी की बाड़े भूलने पर दी जाती है साजा और कि आपने कभी सोचाए, जब किसी अपरादी को जच फासी की साजा सुनाती है तब उस पेन को क्यू तोर देते हैं? इन सबी सवालों का जबाब मिलेगा आज की इस एपिजोड में और वीडियो के लास्ट में हैं आपके लिए मज़ेदर सवाल, तो वीडियो को लास तक ज़रू देखना जब किसी अपरादी को फासी की साजा सुनाने के बाद जच साब बरे स्टाइल से कलम को तोर देते हैं लेकिन सवाल है, क्या की रैसा क्यू करते हैं? जरसल भारत के संग्विदान के अनुसार जिस कलम से किसी इनसान की मौत लिखी जाती है उस कलम को दो बारा एउस नहीं किया जा सकता एक तरह से इस कलम को आप शाफित भी कह सकते हो अगर आपके फ्रीज से खतरनक बला स्मेल आ रही है जिससे आपका हालात कुछ ऐसा हो रहा है तबको सिर्फ पांच रुपया खर्च करना है याने कि बाजार से पांच रुपया देकर एक निम्बू खर्च करना है और फिर उसे आपने आख में डाल लेना है तो यार उस निम्बू के दो टुकरे करके फ्रीज में रगधना है इसे कुछी समय में आपके फ्रीज से बदबुग गायब हो जाएगा तो यार कुछ भी कर लो हम लर्गो की तो हर तरफ से लगी पड़ी है यार हम सबी के पैरेंट्स ने इतना पैसा करच करके हमें स्कूल बेज जाता जिससे हमें ये सीखने को मिला है कि किसी भी जीव को जिन्दा रेने के लिए दिल, दिमाग और खुन की अभशकता होती है पर कि आपको पता है जेली फिश एक ऐसा प्राणी है जिसमें ना कोई दिल होता है ना कोई दिमाग और ना कोई खुन नमर 11 क्या जानते हो आइस क्रीम का वेनिला फ्लेबर बनने के लिए जो केमिकाल इस्क्तमाल होता है उसका नाम कैस्टोडियम है और ये केमिकाल बीवर नाम का जानौर के इरिन से बनती है नमर 10 एक बहुती अजीब फैक्ट है दरसाल टाइटन गासे में एक जैपनिस पैसेंजर बज गया था लेकिन अजीब बाद है कि उसे जिन्दा देखकर उसके देजबालों ने उस आदमी को हसला देने के बदले उसे डरपो कहा क्योंकि वो दूसरे पैसेंजर की तरह मरा कर दिया नमबर 8 न्यूजिलंड में ग्रीजबर नम का एक एरपोट है जो कि दूने का सबसे अनुका एरपोट माना जाता है क्योंकि इस एरपोट की रानवे के बीच में से रेलबे टेक गई है और इस रानवे से प्लेन और ट्रेन एकी साथ गुजरती है जो कि देखने मे फिल्मी सिंस की तरह लगता है नमबर 7 क्या को पताए पश्चिमी प्रशंद मासागर में उपस्तित मरी अन्ट्रेंस दुने का सबसे गहरा जगा है और इसका गहराई 12,000 मीटर है और इस जगा पर कुछ गिने चुने लोगी जा पाए और आसन भाशा में कहा जाए तो इसे कैंसर का करण भी बन सकता है नमबर 5 पहले के समय में परसिधन के लोग प्रशंद से बचने के लिए मरे लोगे के बोडी को जालाने या दफनाने के बज़ाई बिल्डिंग के छात पर गीत के सामने रख देते थे जिसे गीत उस मरे बोडी को खा लेते थे इसे उनका टाइ के पॉपुलर सिंगर उमर्शनों को तब जानते होंगे लेकि इनके आपको पता है उन्होंने भी गिनिस बुक में अपना नाम दर्च करवाया है दरसाल 1993 में इन्होंने एक दिन में 28 गाने गाय थे जो की एक वर्ल्ड रेकोट है नमबर टू तो यारो ऐसे तो बहुत सारी बिमारी है जो की जान लेबा होती है पर एक ऐसी बिमारी है जिसमें एक इनसान को दिन भर विष्टान में परेरेने का मन करता है और इस बिमारी को किलिनों मैनिया कहा जाता है और नमर वान दोस्तों क्या जानते हो कोल्ड इंस के बोतल में थोरी सी ग्याप क्यों रखी जा और बोतल पहले जैसी रहे और अचका मज़द सवाल वह कौन सी चीजे जो पानी में गीने पर भी गीली नहीं होती है और इसका एंट सार कॉमेंट करके बताना तो अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दिजिए पर साथ इस चैन को सब्सक्राइब कर दिजिए और कौन सा